नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news, मैं हूं आपके साथ नेहा। आपको बता दें कि मैनपुरी सीट को लेकर इस वक्त जो सरगर्मियां चल रही हैं वो कहीं ना कहीं यादव परिवार पर भारी पड़ सकती हैं। और यादव परिवार पर इसलिए भारी पड़ सकती हैं क्योंकि उन्हीं की परिवार की बहू aparna yadav bjp की तरफ से मैनपुरी सीट पर खड़ी हो सकती है। और अगर aparna yadav bjp की तरफ से खड़ी होती है तो जाहिर सी बात है समाजवादी पार्टी की तरफ से यहाँ dimple yadav को खड़ा मजबूरन करना पड़ेगा। देखिए, यहाँ पर महिला कार्ड खेलने की पूरी पूरी कोशिश की जा रही है और इसी वजह से अपर्णा और डिंपल को आपस में लड़वाया जा रहा है। अब यहाँ समझदारी उन दोनों बहुओं की है कि वो परिवार को एक तरफ रखकर पार्टी की लड़ाई लड़े, ये नहीं कि पार्टी की लड़ाई परिवार में भी यहाँ ले आए। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ मैनपुरी के चुनाव प्रचार के दौरान दोनों बहुओं का आमना सामना हुआ और आमने सामने के दौरान यहाँ देखा गया कि दोनों में कहीं ना कहीं कुछ कहा सुनी होती नजर आई। हालांकि परिवार में भी दोनों बहुओं के बीच में कहा सुनी होती नजर आती ही रहती थी। अभी ये देखा जा रहा था कि नेताजी के जाने के बाद परिवार में थोड़ी शांति थी, लेकिन शांति तो देखने को मिली ठीक है, लेकिन यहाँ मैनपुरी सीट को लेकर जो दाव खेला जा रहा है, आखिरकार ये दाव किसके पाले में आएगा? क्या बीजेपी होगी या समाजवादी पार्टी होगी, बीएसपी होगी या वो राजा भैया होंगे? एक उसमें हम ये भी रख लेते हैं कि कोई और पार्टी भी आ सकती है। लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर अब मैनपुरी सीट को लेकर तमाम पार्टियां नजरें गड़ाए बैठी हैं। अभी तक देखा जाता था कि कितने सालों से mulayam singh yadav का मैनपुरी पर दबदबा रहता था, लेकिन नेताजी के जाने के बाद ये सीट खाली हो गई। दूसरी तरफ रामपुर की बात करें तो रामपुर में भी समाजवादी पार्टी का दबदबा रहता था, लेकिन समाजवादी पार्टी के विधायक आजम खान की गिरफ्तारी के बाद ये पा-, ये सीट भी खाली हो गई और इस सीट पर बीजेपी पूर्ण तरीके से दाव लगा रही है, जो कि लग भी रहा है कि बीजेपी वहां दाव खेल जाएगी। लेकिन क्या मैनपुरी पर दाव खेलेगी, ये एक सवाल। और इसी सवाल पर और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए मेरे सहयोगी ऋतिक मेरे साथ मौजूद है। ऋतिक से हम जानना चाहेंगे कि सबसे पहली बात, मैनपुरी सीट को लेकर वो किसको यहाँ देख रहे हैं, क्योंकि इतने सालों से समाजवादी पार्टी का दबदबा रहता था, लेकिन क्या यहाँ महिला कार्ड जो खेला जा रहा है, ये महिला कार्ड खेलकर कौन सी पार्टी मैनपुरी में अपनी जगह बना पाएगी?
देखिए, उन्नीस सौ उनहत्तर के से अगर हम बात करें तो मैनपुरी सीट पर सिर्फ एक ही राजा रहा है, उस राजा का नाम था mulayam singh yadav, धरती पुत्र के नाम से जाना जाता था। लेकिन आप ये देखिए कि उन्नीस सौ के बाद से कोई भी ऐसी पार्टी नहीं आई, कोई भी ऐसा नेता नहीं आया जिसने mulayam singh yadav को शिकस्त दे पाई। लेकिन उनके जाने के बाद कहीं ना कहीं akhilesh yadav बड़े शांत और इस समय ये खबर भी आ रही है कि शिवपाल चाचा जो akhilesh yadav के साथ नज़र आ रहे थे, mulayam singh yadav जब जिंदा थे तो उनके साथ नज़र आ रहे थे, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि वो प्रसपा की बातें करने लगे हैं, अपनी खुद की पार्टी की बात करने लगे हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं akhilesh yadav को झटके पर झटके लग रहे हैं। पहले आजम खान का झटका, फिर इरफान, इरफान मसूद का झटका, इरफान मलिक का झटका, फिर इमरान मसूद का झटका, ये तमाम बड़े-बड़े नेताओं के झटके इस बार लगते नजर आ रहे हैं। लेकिन हम लोग बात मैनपुरी सीट की कर रहे हैं, उसके इतिहास की बात कर रहे हैं कि लगातार उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद से जो mulayam singh yadav ने उसका इतिहास बनाया था उस सीट को लेकर, और इसको ये देखना होगा कि mulayam singh yadav को कोई हराने वाला वहाँ पैदा नहीं हुआ था। अब बीजेपी क्या दाव खेलती है? आपने महिला कार्ड की बात की, तो यहाँ पर अगर बीजेपी परिवार को परिवार की लड़ाने की राजनीति खेलती तो aparna yadav का नाम सामने आता है, और अगर aparna yadav को यहाँ पर से बीजेपी उतारती है तो aparna yadav मना भी नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने ये कहा था कि पार्टी आला कमान, मैं प्रधानमंत्री से प्रभावित हूँ, पार्टी आला कमान मुझे जो भी कार्य देगी मैं उसको बड़ी ईमानदारी के साथ करूंगी, तो वो तो यहाँ मना करेंगे नहीं। तो आपको ये देखना होगा कि अगर यहाँ से aparna yadav उतरती हैं तो बीज, सपा पार्टी से एक बड़ा नाम है dimple yadav का, महिला, तो महिलाओं से महिला लड़ाने वाली राजनीति ठीक रहेगी। तो मैनपुरी सीट से अगर dimple yadav का नाम सामने आता है तो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं ये देखा जाता है कि dimple yadav राजनीति को समझती हैं और mulayam singh yadav की बहू हैं, उन्होंने mulayam singh yadav से को करीब से देखा राजनीति करते हुए, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा नाम dimple yadav का यहाँ पर नेहा हो सकता है।
देखिए, आप यहाँ dimple yadav का जिक्र कर रहे हैं कि dimple yadav जो है वो राजनीति को समझती है, इसका मतलब आपका कहना है कि aparna yadav राजनीति को नहीं समझती हैं। क्या aparna yadav bjp में ऐसे ही शामिल हो गई या बीजेपी में शामिल होने के बाद उनको अगर मैनपुरी सीट से उठाया जाता है, क्या बीजेपी इतनी मूर्ख होगी कि जिसको यहाँ राजनीति की समझ नहीं है उसको यहाँ पर उतार देगी? देखिए, aparna yadav ही हाँ।
देखिए, मैं आपको एक बात बता दूं, आपने कहा कि aparna yadav को क्या राजनीति की समझ नहीं है कुछ भी। अगर aparna yadav को राजनीति की समझ होती तो पार्टी को नहीं छोड़ती। देखिए, आप जिस पार्टी को, आप जिस पार्टी के जो मुखिया रहे हैं mulayam singh yadav, उनकी आप बहू रही हैं और बहू आज हैं भी, लेकिन उसके बाद भी आप पार्टी को छोड़ देती हैं, बगावत कर जाती हैं, पहली बात। दूसरी बात, मैं dimple yadav का इसलिए ये मैंने कहा है कि dimple yadav जो है वो राजनीति के सम-, समझ रखती हैं। हमें aparna yadav की, aparna yadav क्यों बगावत करती हैं, ये सबसे बड़ी बात यहाँ पर आती है। आपको ये समझना होगा कि aparna yadav बगावत करने का सबसे बड़ा कारण था कि सपा पार्टी ने उनको कुछ काम नहीं दिया, उनको वो चेहरा सामने नजर नहीं आ रहा था। महिला के तौर पर कहीं ना कहीं वो सोचती थी कि dimple yadav ही आगे रहेंगी। तो मुझे लगता है कि aparna yadav ने इसलिए बगावत की थी कि उनको लगता था कि बीजेपी का, पार्टी कुछ बड़ा कार्ड खेलेगी उनके साथ। ये समझना होगा यहाँ पर नेहा।
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर ये समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि डिम्पल aparna yadav को अगर इतनी समझ होती तो शायद अपनी पार्टी का साथ ना छोड़ती। और ये बात एकदम सच है यहाँ पर कि अपनी पार्टी, और देखिए कोई छोटी मोटी पार्टी भी नहीं है समाजवादी पार्टी, सत्ता में रह चुकी है एक बार, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल भी सत्ता में नहीं रही। यहाँ अपनी पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल हो जाना का मतलब आप समझ रहे हैं कि एक घर की बहू अपने घर के भेद दूसरे घर को दे रही है, यहाँ वो मतलब हो जाता है। बीजेपी पूर्ण तरीके से हावी होती नजर आ रही है समाजवादी पार्टी के पास। क्यों? क्योंकि उनके पास सपा की एक बहू है, सारे भेद उनके पास हैं। अगर चाहे तो सेंधमारी की कोशिश यहाँ दो मिनट में वो कर सकते हैं, पर यादव परिवार को दो मिनट में तोड़ सकते हैं। यादव परिवार समझ रहे हैं आप?
बिल्कुल।
mulayam singh yadav अपने परिवार को एक मुट्ठी में बांध कर रखते थे, चाहे परिवार में कोई लड़ाई हो, कोई कला हो, लेकिन चार दीवारी से बाहर नहीं जाती थी। ये खासियत थी या mulayam singh yadav की। लेकिन कहा जाता है ना कि जब परिवार का बुजुर्ग या बड़े का साया परिवार से हट जाता है तो आसपास के लोग नजरें गड़ाने लगते हैं कि अब तो यादव परिवार में सेंधमारी होगी, टूट होगी, फूट होगी। क्योंकि आपने देखा ही होगा कि प्रतीक यादव जो कि mulayam singh yadav के छोटे बेटे हैं और अखिलेश के बीच की जो संबंध है वो पहले से ही खराब चलते आ रहे हैं। हालांकि जब से प्रतीक यादव ने यहाँ पर बयान दिया है उसके बाद से विपक्ष के मुंह पर ताला लगा हुआ है। लेकिन यहाँ अगर देखा जाए कि dimple yadav बड़ी बहू भी हैं, समझदार भी हैं और उनको ये पता है कि पार्टी को कैसे चलाना है। लेकिन यहाँ पर ये देखना है कि आखिरकार dimple yadav भी अगर मैनपुरी से उतरती हैं, aparna yadav भी मैनपुरी से उतरती हैं, तो ये दोनों जो महिला है एक परिवार की बहू है, ये कैसे पार्टी को संभालेंगी अपनी अपनी और कैसे परिवार को संभालेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद ऋतिक, आपने यहाँ पर मेरे सारे सवालों का जवाब दिया। और देखिए ये जरूरी हम आपको बता दें कि आखिरकार मैनपुरी सीट पर किसका दबदबा आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया।
और आज के लिए इतना ही, फिर आपसे दोबारा मिलूंगी किसी दूसरे मुद्दे के साथ। तब तक के लिए देखते रहिएगा SPN9news. धन्यवाद।